ओम शांति। 12 अक्टूबर 2022, अव्यक्त बाप दादा मिलन मधुबन मुरली। आज बाप दादा ने रिवाइज कोर्स 15/10/2007 की अव्यक्त महावाक्य का रिवीजन कराया। बाप दादा कहते संगम युग की जीवन मुक्त स्थिति का अनुभव करने के लिए सब बोझ व बंधन बाप को देकर डबल लाइट बनो। आज बाप दादा हम बच्चों को डबल लाइट बना रहे हैं। बाप दादा कहते संगम युग की जीवन मुक्त स्थिति का अनुभव करने के लिए सब बोझ व बंधन बाप को देकर डबल लाइट बनो। आज विश्व रचता बाप दादा अपनी पहली रचना अति लवली और लक्की बच्चों से मिलन मेला मना रहा है। कई बच्चे सम्मुख हैं, नयनों से देख रहे हैं और चारों ओर के कई बच्चे दिल में समाये हुए हैं। बाप दादा हर बच्चे के मस्तक में तीन भाग्य के, बाप दादा हर बच्चे के मस्तक में तीन भाग्य की तीन सितारे चमकते हुए देख रहे हैं। एक भाग्य है बाप दादा की श्रेष्ठ पालना का, दूसरा है शिक्षक द्वारा पढ़ाई का, तीसरा है सदगुरु द्वारा सर्व वरदानों का चमकता हुआ सितारा। तो आप सब भी अपने मस्तक पर चमकते हुए सितारे अनुभव कर रहे हो ना? सर्व संबंध बाप दादा से है, फिर भी जीवन में यह तीन संबंध आवश्यक है। और आप सभी सिकिलदे लाडले बच्चों को सहज ही प्राप्त है, प्राप्त है ना? नशा है ना? दिल में गीत गाते रहते हैं ना? वाह बाबा वाह, वाह शिक्षक वाह, वाह सदगुरु वाह। दुनिया वाले तो लौकिक गुरु जिसको महान आत्मा कहते हैं, उस द्वारा भी एक वरदान पाने के लिए कितना प्रयत्न करते हैं, और आपको बाप ने जन्मते ही सहज वरदानों से संपन्न कर दिया। इतना श्रेष्ठ भाग्य क्या स्वप्न में भी सोचा था?
कि भगवान बाप इतना हमारे ऊपर बलिहार जाएगा। भक्त लोग भगवान के गीत गाते हैं और भगवान बाप किसके गीत गाते? बाप दादा पूछते, भक्त लोग भगवान के गीत गाते और भगवान बाप किसके गीत गाते? आप लक्की बच्चों का। अभी भी आप सभी भिन्न भिन्न देशों से किस विमान से आए हो? स्थूल विमानों में कि परमात्मा प्यार के विमान में? सब तरफ से पहुंच गए हैं। परमात्मा विमान कितना सहज ले जाता है। बाप दादा कहते परमात्मा विमान कितना सहज ले आता है, कोई तकलीफ नहीं। तो सभी परमात्मा प्यार के विमान में पहुंच गए हो। इसकी मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। बाप दादा एक एक बच्चे को देख, चाहे पहले बार आए हैं, चाहे बहुत काल से आ रहे हैं, लेकिन बाप दादा एक एक बच्चे की विशेषता को जानते हैं। बाप दादा का कोई भी बच्चा चाहे छोटा है, चाहे बड़ा है, चाहे महावीर है, चाहे पुरुषार्थी है, लेकिन हर एक बच्चा सिखिलदा है। क्यों? अपने आपने तो बाप को ढूंढा, मिला नहीं, लेकिन बाप दादा ने आप हर बच्चों को बहुत प्यार, सिख, स्नेह से कोने कोने से ढूंढा है। तो प्यारे हैं तब तो ढूंढा, क्योंकि बाप जानते हैं मेरा कोई एक भी बच्चा ऐसा नहीं है जिसमें कोई भी विशेषता नहीं हो, कोई विशेषता ने ही लाया है। कम से कम गुप्त रूप में आए हुए बाप को पहचान तो लिया। मेरा बाबा कहा, सब कहते हो ना मेरा बाबा, कोई है जो कहता है नहीं तेरा बाबा, कोई है? सब कहते हैं मेरा बाबा। तो विशेष है ना। इतने बड़े बड़े साइंसदान, बड़े बड़े वीआईपी पहचान नहीं सके, लेकिन आप सबने तो पहचान लिया ना, अपना बना लिया ना। तो बाप ने भी अपना बना लिया। इसी खुशी में पलते हुए उड़ रहे हो ना, उड़ रहे हो, चल नहीं रहे हो, उड़ रहे हो, क्योंकि चलने वाले बाप के साथ अपने घर में जा नहीं सकेंगे, क्योंकि बाप तो उड़ने वाले हैं। बाबा कहते क्योंकि बाप तो उड़ने वाले हैं तो चलने वाले कैसे साथ पहुंचेंगे? इसलिए बाप सभी बच्चों को क्या वरदान देते हैं? फरिश्ता स्वरूप भाव। फरिश्ता उड़ता है, चलता नहीं है। उड़ता है तो आप सभी भी उड़ती कला वाले हो ना? हो? हाथ उठाओ जो उड़ती कला वाले हैं कि कभी चलती कला कभी उड़ती कला नहीं, सदा उड़ने वाले। डबल लाइट हो ना? क्यों? सोचो, बाप ने आप सभी से गारंटी ली है कि जो भी किसी भी प्रकार का बोझ अगर मन में बुद्धि में है तो बाप को दे दो। बाप लेने ही आए हैं तो बाप को बोझ दिया है या थोड़ा थोड़ा संभाल कर रखा है? बाप दादा पूछते तो बाप को बोझ दे दिया है या थोड़ा थोड़ा संभाल कर रखा है? जब लेने वाला ले रहा है तो बोझ देने में भी सोचने की बात है क्या कि तिरसठ जन्म की आदत है बोझ संभालने की। तो कई बच्चे कभी कभी कहते हैं चाहते नहीं हैं लेकिन आदत से मजबूर हैं। अभी तो मजबूर नहीं हो ना? मजबूर हो कि मजबूत हो? मजबूर कभी नहीं बनना, मजबूत है। शक्तियां मजबूत हो या मजबूर? मजबूत है ना? आगे बैठी हुई क्या है? मजबूत है ना? बोझ रखना अच्छा लगता है क्या? दिल लग गई है, बोझ से दिल लग गई है, छोड़ो, छोड़ो तो छूटो। छोड़ते नहीं हैं तो छूटते नहीं हैं। छोड़ने का साधन है दृढ़ संकल्प। कई बच्चे कहते हैं दृढ़ संकल्प तो करते हैं लेकिन लेकिन कारण कारण क्या है? दृढ़ संकल्प करते हो लेकिन किए हुए दृढ़ संकल्प को रिवाइज नहीं करते। बार बार मन से रिवाइज करो और रियलाइज करो बोझ क्या और डबल लाइट का अनुभव क्या। रियलाइजेशन का कोर्स अभी थोड़ा और अंडरलाइन करो।
कहना और सोचना यह करते हो, लेकिन दिल से रियलाइज करो बोझ क्या है और डबल लाइट क्या होता है। अंतर सामने रखो, क्योंकि बाप दादा अभी समय की समीपता प्रमाण हर एक बच्चे में क्या देखने चाहते हैं। जो कहते हैं वह करके दिखाना है, जो सोचते हो वह स्वरूप में लाना है, क्योंकि बाप का वर्षा है, जन्मसिद्ध अधिकार है, मुक्ति और जीवन मुक्ति। सभी को निमंत्रण भी यही देते हो ना, तो आकर मुक्ति जीवन मुक्ति का वर्षा प्राप्त करो। तो अपने से पूछो, क्या मुक्ति धाम में मुक्ति का अनुभव करना है या सतयुग में जीवन मुक्ति का अनुभव करना है? वह अब संगम में मुक्ति जीवन मुक्ति का संस्कार बनाना है, क्योंकि बाप बाबा कहते, क्योंकि आप कहते हो कि हम अभी अपने ईश्वरीय संस्कार से देवीय संस्कार बनाने वाले हैं, अपने संस्कार से नया संसार बना रहे हैं। तो अब संगम पर ही मुक्ति जीवन मुक्ति के संस्कार इमर्ज चाहिए ना। तो चेक करो, सर्व बंधनों से मन और बुद्धि मुक्त हुए हैं, क्योंकि ब्राह्मण जीवन में कई बातों में जो पास्ट लाइफ के बंधन हैं, बाप दादा कहते, क्योंकि ब्राह्मण जीवन में कई बातों से जो पास्ट के पास्ट लाइफ के बंधन हैं उससे मुक्त हुए हो, लेकिन सर्व बंधनों से मुक्त हैं या कोई कोई बंधन अभी भी अपने बंधन में बांधता है। इस ब्राह्मण जीवन में मुक्ति जीवन मुक्ति का अनुभव करना ही ब्राह्मण जीवन की श्रेष्ठता है, क्योंकि सतयुग में जीवन मुक्त जीवन बंध दोनों का ज्ञान ही नहीं होगा।
क्या जवाब देते हो?
अभी अनुभव कर सकते हो जीवन बंध क्या है, जीवन मुक्त क्या है, क्योंकि आप सबका वायदा है, सबका वायदा है, अनेक बार वायदा किया है।
बाप समान बनना है, पक्का है ना? बाप समान बनना है ना, कि थोड़ा थोड़ा बनना है? समान बनना है ना? बनना है समान कि थोड़ा भी बन गए तो चलेगा, चलेगा?
क्या करते हो वायदा, याद है?
उसको समान तो नहीं कहेंगे ना।
किसी से भी पूछते हैं आपके इस ब्राह्मण जीवन का लक्ष्य क्या है?
तो बाप मुक्त है या बंधन है?
अगर किसी भी प्रकार का, चाहे देह का, चाहे कोई देह के संबंध, माता पिता बंधु सखा नहीं, देह के साथ जो कर्मेंद्रियों का संबंध है, उस उस कोई भी कर्मेंद्री के संबंध का बंधन है, आदत का बंधन है, स्वभाव का बंधन है, पुराने संस्कार का बंधन है, तो बाप समान कैसे हुए? और रोज वायदा करते हो बाप समान बनना ही है। हाथ उठाते हैं तो सभी क्या कहते हैं? लक्ष्मी नारायण बनना है। बाप दादा को खुशी होती है। वायदा बहुत अच्छे अच्छे करते हैं, लेकिन वायदे का फायदा नहीं उठाते। वायदा और फायदा का बैलेंस नहीं जानते। वायदों का फाइनल बाप दादा के पास बहुत बहुत बड़ा है, सभी का फाइनल है। ऐसे ही फायदे का भी फाइनल हो। बैलेंस समान बनने बाप दादा कहते बैलेंस हो तो कितना अच्छा लगेगा। यह सेंटर्स की टीचर बैठी है ना, यह भी सेंटर निवासी बैठे हैं ना, तो समान बनने वाले हुए ना। सेंटर्स निवासी निमित्त बने हुए बच्चे तो समान चाहिए ना, हैं हैं भी, लेकिन कभी-कभी थोड़ा नटखट हो जाते हैं। बाप दादा तो सभी बच्चे, बाप दादा तो सभी बच्चों का सारे दिन का हाल और चाल दोनों देखते रहते हैं। आपकी दादी भी वतन में थी ना, तो दादी भी देखती थी, तो क्या कहती थी पता है? कहती थी बाबा ऐसा भी है क्या, ऐसा होता है, ऐसे करते हैं, आप देखते रहते हैं। सुना आपकी दादी ने क्या देखा? अभी बाप दादा यही देखने चाहते हैं कि एक एक बच्चा मुक्ति, जीवन मुक्ति के वर्षे का अधिकारी बने, क्योंकि वर्षा अभी मिलता है संगम युग। बाप दादा कहते सतयुग में तो नेचुरल लाइफ होगी, अभी के अभ्यास की नेचुरल लाइफ, लेकिन वर्षे का अधिकार अभी संगम पर है। इसलिए बाप दादा नहीं चाहते कि हर एक स्वयं चेक करे। अगर कोई भी बंधन खींचता है तो कारण सोचो, कारण सोचो और कारण के साथ निवारण भी सोचो। निवारण बाप दादा ने अनेक बार भिन्न भिन्न रूप से दिए हैं। सर्व शक्तियों का वरदान दिया है, सर्व गुणों का खजाना दिया है। खजाने को यूज करने से खजाना बढ़ता है। खजाना है सबके पास है, खजाना है सबके पास है। बाप दादा ने देखा है, हर एक के स्टॉक को भी देखता है। बुद्धि है स्टॉक रूम तो बाप दादा ने सबका देखा है, है स्टॉक में है, लेकिन खजाने को समय पर यूज नहीं करते हैं। सिर्फ पॉइंट के रूप में सोचते हैं, हाँ यह नहीं करना है, यह करना है, पॉइंट के रूप से यूज करते हैं, सोचते हैं, लेकिन पॉइंट बनके पॉइंट को यूज नहीं करते, इसलिए पॉइंट रह जाती है। पॉइंट बनके यूज करो तो निवारण हो जाए। बोलते भी हैं यह नहीं करना है, फिर भूलते भी हो, बोलने के साथ भूलते भी हो। इतना सहज विधि सुनाई है, सिर्फ है ही संगम में बिंदी की कमाल। बस बिंदी यूज करो और कोई मात्रा की आवश्यकता नहीं। तीन बिंदी को यूज करो, आत्मा बिंदी, बाप बिंदी और ड्रामा बिंदी है। तीन बिंदी यूज करते रहो तो बाप समान बनना कोई मुश्किल नहीं। लगाते लगाने चाहते हो बिंदी, लेकिन लगाने के समय हाथ हिल जाता है तो क्वेश्चन मार्क हो जाता है या आश्चर्य की रेखा बन जाती है। वहां हाथ हिलता, यहां बुद्धि हिलती नहीं। तो तीन बिंदी में बाबा कहते नहीं तो तीन बिंदी को स्मृति में रखना क्या मुश्किल है? है मुश्किल। बाप दादा ने तो दूसरी भी सहज युक्ति बताई है, वह क्या? दुआ दो और दुआ लो। अच्छा, योग शक्तिशाली नहीं लगता, धारणाएं थोड़ी कम होती हैं, भाषण करने की हिम्मत नहीं होती है, लेकिन दुआ दो और दुआ लो। एक ही बात करो और सब छोड़ो। एक बात करो, दुआ लेनी है, दुआ देनी है। कुछ भी हो जाए, कोई भी कुछ भी दे, लेकिन मुझे दुआ देनी है, लेनी है। एक बात तो पक्की करो, इसमें सब आ जाएगा। अगर दुआ देंगे और दुआ लेंगे तो क्या इसमें शक्तियां और गुण नहीं आएंगे? ऑटोमेटिकली आ जाएंगे ना। एक ही लक्ष्य रखो, करके देखो, एक दिन अभ्यास करके देखो, फिर सात दिन करके देखो, चलो और बातें बुद्धि में नहीं आती। एक तो आएगी, कुछ भी हो जाए, लेकिन दुआ देनी और लेनी है। यह तो कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? अच्छा, तो जब भी जाओ, बाबा बाप दादा कहते अच्छा तो जब भी जाओ ना तो यह ट्रायल करना, इसमें सब योग युक्त आपे ही हो जाएंगे, क्योंकि वेस्ट कर्म करेंगे नहीं तो योग युक्त हो ही गए ना। लेकिन लक्ष्य रखो, दुआ देना है, दुआ लेनी है। कोई भी कुछ भी देवे, बद्दुआ भी मिलेगी, क्रोध की बातें भी आएंगी, क्योंकि वायदा करेंगे ना तो माया भी सुन रही है। फिर यह वायदा करेंगे, वह भी अपना काम तो करेगी ना। मायाजीत बन जाएंगे, फिर नहीं करेगी। अभी तो मायाजीत बन रहे हैं ना, तो वह अपना काम करेगी, लेकिन मुझे दुआ देनी है और दुआ लेनी है। हो सकता है, हो सकता है। हाथ उठाओ जो कहते हैं हो सकता है। अच्छा, शक्तियां हाथ उठाओ। हाँ, हो सकता है। तो सब तरफ की टीचर्स आई है ना, सब तरफ की टीचर्स आई है ना। तो जब आप अपने देश में जाओ तो पहले पहले सभी को एक सप्ताह यह होमवर्क कराना है और रिजल्ट भेजनी है। कितने जने क्लास में मेंबर कितने हैं, कितने ओके हैं और कितने थोड़े कच्चे और कितने पक्के हैं। तो ओके के बीच में लाइन लगाना, बस ऐसे समाचार देना, इतने जने ओके, इतने जनों में ओके की लकीर लगी है। इसमें देखो डबल फॉरेनर्स आए हैं तो डबल काम करेंगे ना। एक सप्ताह की रिजल्ट भेजना, फिर बाप दादा देखेंगे। सहज है ना, मुश्किल तो नहीं है। माया आएगी, आप कहेंगे बाबा मेरे को पहले तो कभी नहीं आता था, अभी आ गया। यह होगा, लेकिन दृढ़ निश्चय वाले की निश्चित विजय है। दृढ़ता का फल है सफलता। सफलता ना होने का कारण है दृढ़ता की कमी। तो दृढ़ता की सफलता प्राप्त करनी ही है। डबल फॉरेनर्स नंबर वन हो जाना। डबल है ना, डबल फॉरेनर्स है ना, तो कमाल दिखाना। विदेश के कितने आए हैं? नब्बे देशों से तीन सौ सेंटर्स के आए हैं, तो नब्बे कमाल करेंगे ना। नब्बे देश के डबल फॉरेनर्स हैं और दस इंडिया के ऐड हो जाएंगे, तो सौ हो जाएंगे। तो करेंगे, जो भी आए हैं कुछ भी हो करके दिखाना है। इतने दृढ़ की सोचते हैं, देखेंगे, कोशिश करेंगे। कोई है ऐसा?
जो समझ समझते हैं कोशिश करेंगे, कोशिश वाले हाथ उठाओ। कोई नहीं है तो मुबारक हो, ताली बजाओ। दादियां कहाँ हैं? पक्का है? अच्छा है, क्योंकि डबल फॉरेनर्स का वैसे नेचर संस्कार भी गाए हुए हैं कि जो सोचते हैं करना है वह करके ही छोड़ते हैं। यह डबल फॉरेनर्स की नेचर गाई हुई है। अभी इस नेचर को इस कार्य में लगाना है, ठीक है ना? करके ही दिखाना है, कुछ भी हो जाए सहन शक्ति का वरदान विशेष लेके जाना है। लेकिन बाप दादा ने समय प्रति समय बच्चों को एक सीन देखी है। बाप दादा ने समय प्रति समय बच्चों की एक सीन देखी है। बच्चों की सीन बाप दादा देखता रहता है ना, तो क्या देखा कि बच्चों ने सहन बहुत अच्छा किया, बाप दादा वाह वाह कर रहे थे, बहुत अच्छा बहुत अच्छा देख रहे थे ना। लेकिन बाद में क्या किया, सहन कर लिया, पास हो गए, लेकिन पीछे समाने की शक्ति कम होने के कारण समा नहीं सके, तो जहां तहां वर्णन करते रहे। समाने की शक्ति नहीं थी, सहन करने की शक्ति थी। पार्ट अच्छा बजाया, लेकिन समाने की शक्ति कम होने के कारण फिर वर्णन करने लगे, ऐसा हुआ ऐसा हुआ, तो गवा दिया ना। तो ऐसे नहीं करना। बाप दादा बहुत दृश्य देखते हैं बच्चों के, पहले ताली बजाते हैं फिर चुप हो जाते हैं, तो ऐसे नहीं करना। सहन शक्ति, समाने की शक्ति, सर्व शक्तियों का एक दो से कनेक्शन है, इसलिए बाप को सर्वशक्तिमान कहा जाता है, शक्तिवान नहीं कहा जाता। स-, आपका भी टाइटल मास्टर सर्वशक्तिवान है। शक्तिवान है क्या? सर्वशक्तिवान है ना। तो सर्व शक्तियों का एक दो से कनेक्शन है, इसलिए यह अटेंशन रखना है। अच्छा, बाप दादा खुश हैं, डबल फॉरेनर्स ने अपने अपने स्थानों में वृद्धि की है। प्रैक्टिकल में रहम दिल मर्सीफुल का पार्ट अच्छा बजा रहे हैं। बाप दादा के पास समाचार तो आते रहते हैं। बाप दादा ने अभी भी सुना अफ्रीका और दक्षिण, बाप दादा ने अभी भी सुना अफ्रीका और रसिया दोनों ही तरफ जो भी रहते हुए रहे हुए स्थान हैं उसमें संदेश अच्छा दे रहे हैं। और भारत में हर एक वर्ष वाले अच्छे हिम्मत और उमंग से अपने अपने वर्ग की तरफ मर्सीफुल बन आत्माओं को संदेश देने का, परिचय देने का और संबंध जोड़ने का कार्य अच्छे उमंग उत्साह से कर रहे हैं।
इसकी भी बाप दादा मुबारक दे रहे हैं। हाँ, ताली बजाओ। जैसे इसकी ताली बजाई ना, अभी छह मास बाप दादा देते हैं, क्योंकि अभी सीजन तो शुरू होनी ही है, तो छह मास ज्यादा टाइम दे रहे हैं। जैसे सेवा उमंग उत्साह से कर रहे हैं, ऐसे स्वयं को भी स्वप्रति सेवा, स्व सेवा और विश्व सेवा, स्व सेवा अर्थात चेक करना और अपने को बाप समान बनाना। कोई भी कमी कमजोरी बाप को दे दो ना, क्यों रखिए? बाप को अच्छा नहीं लगता है, क्यों कमजोरी रखते हो? दे दो। देने के टाइम छोटे बच्चे बन जाओ। जैसे छोटा बच्चा कोई भी चीज संभाल नहीं सकता, कोई भी चीज पसंद नहीं आती तो क्या करता है? मम्मी पापा यह आप ले लो। ऐसे ही, क्योंकि बाप दादा कहते ऐसे ही कोई भी प्रकार का बोझ बंधन जो अच्छा नहीं लगता, क्योंकि बाप दादा देखता है एक तरफ यह सोच रहे हैं तो अच्छा नहीं, ठीक तो नहीं है, लेकिन क्या करूं, कैसे करूं, तो यह तो अच्छा नहीं है। एक तरफ अच्छा नहीं है कह रहे हैं, दूसरे तरफ संभाल के रख रहे हैं, तो इसको क्या कहें? अच्छा कहें? अच्छा तो नहीं है ना। तो आपको क्या बनना है? अच्छे ते अच्छा बनना है। अच्छा, अच्छा भी नहीं, अच्छे ते अच्छा। तो जो भी कोई ऐसी बात हो, बाबा हाजिर हजूर है, उसको दे दो, और अगर वापस आवे तो अमानत समझ के फिर दे दो। अमानत में खयानत नहीं की जाती, क्योंकि आपने तो दे दी तो बाप की चीज हो गई। बाप की चीज या दूसरे की चीज आपके पास गलती से आ जाए, आप अलमारी में रख देंगे, रख देंगे, निकालेंगे ना, कैसे भी करके निकालेंगे, रखेंगे नहीं, संभालेंगे तो नहीं ना, तो दे दो। बाप लेने के लिए आया है और तो कुछ भी आपके पास है नहीं जो दो, लेकिन यह तो दे सकते हो ना। अक के फूल हैं वह दे दो, संभालना अच्छा लगता है क्या? तो छह मास जैसे अभी उमंग में से कर रहे हैं सेवा। रसिया का भी समाचार सुना और अफ्रीका का भी समाचार सुना, औरों का भी समाचार सुनते रहते हैं, कर रहे हैं। अभी स्व सेवा के प्रति खास समय दे रहे हैं। अभी देख लो, बाप दादा कहते अभी देख तो लिया, बाप दादा ने कितने समय से दो शब्द बार बार रिवाइज कराए हैं। वह दो शब्द कौन से हैं? अचानक और एवर रेडी। याद है ना? याद है आपकी बहुत अच्छी दादी चंद्रमणि अचानक गई, याद है? तभी से कितना टाइम हो गया, दस साल, और सबके बाद कितने अचानक के हुए हैं। आपकी दादी कैसे गई? अचानक गई ना? अच्छा, दादी से प्यार है तो अचानक का पाठ दादी को याद करके याद करो। जैसे दादी को लक्ष्य पूरा, जैसे दादी अपने लक्ष्य को पूरा करके गई, ऐसे नहीं गई। उसको सर्टिफिकेट मिला। कर्मातीत कर्मेंद्रिय ने भी अपनी आकर्षण में नहीं बांधा। साक्षी होके कर्मेंद्रियां शीतल होती रहीं, होती रहीं, आकर्षण में नहीं खींचा। ना कर्मेंद्रियों ने खींचा, ना किसी आत्मा के मोह ने खींचा। निर्मोही नष्टो मोहा नहीं तो कई लोग जाते जाते याद में पड़ते हैं, फलाना फलाना फलाना, लेकिन दादी नष्टो मोहा स्मृति स्वरूप में गई, कर्मेंद्रियां जीत बन के गई। कोई कर्मेंद्रिय ने अपने तरफ दुख की लहर में नहीं खींचा। तो दादी कहते हो याद आती है ना, आनी ही चाहिए, क्योंकि नंबर वन थी ना, तो नंबर वन ने विन तो किया ना। लेकिन जब भी दादी की याद आवे तो सिर्फ चित्र नहीं देखना, लेकिन यह याद करो कि मैं भी एवर रेडी हूं, मुझे भी अचानक का पाठ याद है। अभी अभी मैं भी अचानक चली जाऊं तो नष्टो मोहा प्रकृति जीत हूं। यही दादी की सौगात सब अपने पास रखो। अच्छा, चारों ओर के आए हुए पत्र, संदेश, ईमेल बाप दादा के पास पहुंच गए। सबने अपने प्यार की निशानी खुद नहीं आ सके तो पत्र द्वारा, ईमेल द्वारा भेज दी। बाप दादा ने एक एक दिल के प्यार के पत्र, संदेश, सौगात स्वीकार की और हर एक को बाप दादा अपने नयनों में इमर्ज कर प्यार का रेस्पॉन्ड प्यार के रूप में दे रहे हैं, याद प्यार के रूप में दे रहे हैं। अच्छा है, यह परमात्म प्यार बहुत पुरुषार्थ में सहयोग देता है। तो हर एक बच्चा प्यारा है, प्यारे रहेंगे और प्यार के झूले में झूलते हुए बाप दादा के साथ अपने घर चलेंगे। वह भी टाइम आ जाएगा जो सब साथ चलेंगे। साथ चलने वाले हो ना, पीछे पीछे नहीं आना, मजा नहीं आएगा। मजा है हाथ में हाथ, साथ में साथ। हाथ है श्रीमत, श्रीमत बुद्धि में होगी, आत्मा परमात्मा का साथ होगा तो घर चलेंगे। चलने वाले हो ना, सभी रह नहीं जाना, अभी भी साथ है, चाहे किसी भी कोने में हो, लेकिन बाप साथ है, साथ रहेंगे, साथ चलेंगे। और फिर ब्रह्मा बाप के साथ राज्य करेंगे। पक्का वायदा है ना, बीच में नहीं रह जाना। कोई कस्टम की चीज होगी तो रुक जाएगी, रावण की चीज हुई ना कस्टम, कोई भी रावण का संस्कार स्वभाव वह धर्मराजपुरी कस्टम में फंसा देगी और बाप के साथ चले जाएंगे। और कोई अगर ऐसा होगा तो कस्टम में रुकना पड़ेगा। अच्छा लगेगा? नहीं लगेगा, नहीं लगेगा ना। बाप को भी अच्छा नहीं लगेगा। जब वायदा है साथ का तो सदा साथ रहना, साथ चलना। पीछे वालों वाले वायदा है ना पक्का, पीछे वाले हाथ उठाओ, पक्का वायदा है? अच्छा ठीक है। जो भी आए हैं, जहां से भी आए हैं, एक तो साथ नहीं छोड़ना। हर समय बाप और आप कितना मजा आएगा। बाप और आप मजा है ना, टीचर्स मजा है ना, कि कभी कभी अलग अलग भी हो जाएं, अच्छा है। बाबा का साथ छोड़ देंगे, नहीं छोड़ना पक्का, एक सेकेंड भी नहीं। इसी को ही सच्चा प्यार कहा जाता है, ठीक है ना? पक्का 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 है। यह फोटो निकल रहा है, आपका वतन में निकल रहा है। इस कैमरा में तो आएगा नहीं, वतन में निकल रहा है। बहुत अच्छा। अच्छा, चारों ओर के सभी बाप दादा के दिल पसंद बच्चे दिलाराम है ना, तो दिलाराम के दिल पसंद बच्चे, प्यार के अनुभवों में सदा लहराने वाले बच्चे। एक बाप दूसरा ना कोई, स्वप्न में भी दूसरा ना कोई। ऐसे बाप दादा के अति प्यारे और अति देह भान से न्यारे सिकिल देह पदम गुणा भाग्यशाली बच्चों को दिल का याद प्यार पदम पदम गुना दुआएं हो। साथ में बालक सो मालिक बच्चों का को बाप दादा का नमस्ते। अच्छा, ओम शांति।